श्रृंगार गौरी के नियमित दर्शन पूजन और अन्य विग्रहों के संरक्षण की मांग पर gyanvapi masjid से 14 से 16 मई तक विशेष अधिवक्ता आयुक्त vishal singh के नेतृत्व में हुई कमीशन की कार्रवाई की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि वजूखाने में मिली आकृति शिवलिंग जैसी है। शिवलिंग के फव्वारा होने की बात साबित नहीं हो सकी है। मस्जिद के अंदर गुंबद और दीवारों के साथ ही कई जगहों पर स्वास्तिक, डमरू, हाथी के सूंड, पान, घंटियां सहित देवी देवताओं के प्रतीक मौजूद हैं। कमीशन की रिपोर्ट में स्पष्ट किया गया है कि मुस्लिम पक्ष जिसे फव्वारा कह रहा है उसमें पाइप डालने की कोई जगह नहीं है। मौके पर फव्वारा भी नहीं चलाया जा सका था। न्यायालय में दाखिल कमीशन की कार्रवाई की विस्तृत रिपोर्ट को वादी और प्रतिवादी पक्ष को भी उपलब्ध करा दिया गया है। अधिवक्ता आयुक्त vishal singh की रिपोर्ट में यह बताया गया है कि मस्जिद में शिवलिंग जैसे आकार वाली जगह पर पानी निकालने के बाद ढाई फीट ऊंची और बेस पर चार फीट व्यास की काली गोलाकार पत्थरनुमा आकृति है। इसके शीर्ष पर नौ इंच का गोलाकार सफेद पत्थर अलग से लगा है, जिस पर बीच से पांच दिशाओं में पांच खाने बने हैं। इस आकृति की सतह पर अलग प्रकार का घोल चढ़ा हुआ प्रतीत हुआ है। न्यायालय में दाखिल रिपोर्ट में दावा किया गया है कि वादी पक्ष के शिवलिंग के दावे पर विशेष अधिवक्ता आयुक्त अंजुमन इंतजामिया मसाजिद कमेटी के मुंशी एजाज मोहम्मद से पूछता कि ये फव्वारा बंद कब से है। उनका पहले जवाब आया कि 20 साल और फिर उन्होंने बताया कि 12 साल से बंद है। फव्वारा चालू करके दिखाने पर उन्होंने असमर्थता भी जताई। उस आकृति की गहराई के में बीचों बीच सिर्फ आधे इंच से कम का एक ही छेद मिला है, जो तिरसठ सेंटीमीटर गहरा था। इसके अलावा कोई छेद उस जगह पर खोजने के बाद भी नहीं मिला। फव्वारे के लिए पाइप डालने की भी जगह नहीं है। वजूखाने के पीछे मिले गोलाकार शिवलिंग नुमा आकृति के नीचे भूतल पर जमीन तक आकृति के अस्तित्व का दावा किया गया, मगर इसके नीचे का हिस्सा तहखाने की दीवारों से ढका होने के चलते वहां कमीशन की कार्रवाई नहीं हो पाई है। चलिए आपको बताते हैं कि कमीशन की रिपोर्ट की कुछ खास बातें। मंदिर के भीतर हाथी की सूंड, त्रिशूल, पान, घंटियों के चिन्ह मौजूद हैं। दीवार पर मंत्र लिखे होने का भी दावा है। बाहर विराजमान नंदी और अंदर मिले कुंड के बीच की दूरी तिरसठ फीट तीन इंच है। कुंड के बीचों बीच स्थित गोलाकार आकृति के पत्थर में सींग डालने पर तिरसठ सेंटीमीटर गहराई मिली। पत्थर की गोलाकार आकृति के बेस का व्यास चार फीट, ऊंचाई ढाई फीट, ऊपर पांच दिशाओं में बने पांच खंभे। तीनों बाहरी गुंबद के बीच तीन शंकुकार शिखरनुमा ढांचे मौजूद हैं। शंकुकार शिखर की ऊंचाई ढाई फीट और नीचे का व्यास बाईस फीट है। जेम्स प्रिसेप और एएस एल्टेकर की किताबों में वर्णित जिगजैग दीवारों और खंभों की फोटो और मौके पर मौजूद आकार में पूरी तरह समानता का दावा है। Video desk, Amar Ujala dot com.
Download करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।